हेलो बच्चों, कल हमने पढ़ा था यदि सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो उसके साथ जो वर्ब यूज़ होगी वो भी सिंगुलर होती है, और यदि सब्जेक्ट प्लूरल है तो उसके साथ जो वर्ब यूज़ होती है वह वर्ब भी प्लूरल होती है। तो अब इसके बाद एक्सरसाइजेज हैं। फर्स्ट एक्सरसाइज है identify the mistake in these sentences. In these sentences, इन वाक्यों में गलती को पहचानो एंड रीराइट देम, और उन वाक्यों को करेक्टली दोबारा से लिखो। Venus are the hottest planet planet. अब वीनस यहाँ एक प्लेनेट की बात की गई है तो ये वीनस जो है सिंगुलर नाउन है, तो सिंगुलर नाउन के साथ आर की जगह पे इज़ का प्रयोग होता है, तो यहाँ आएगा इज़, बाकी सेम लिखना है हमें। Venus is the hottest planet, Venus सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह है। Next Govind have the winning lottery ticket, Govind के पास विनिंग लॉटरी टिकट है। अब गोविंद भी सिंगुलर नाउन है तो सिंगुलर नाउन की जगह के साथ हैव की जगह पे हैज़ का प्रयोग होता है। Govind has the winning lottery ticket, Govind के पास विनिंग लॉटरी टिकट है। नेक्स्ट सेंटेंस है ग्रीक एंड चाइनीज, ग्रीक और चाइनीज डिफ़िकल्ट लैंग्वेजेस। अब यहाँ दो लैंग्वेजेस की बात की गई है, दो भाषाओं के बारे में बताया गया है, तो दो है तो ये प्लुरल नाउन है, बहुवचन संज्ञा है, तो बहुवचन संज्ञा के साथ एम की जगह आर का प्रयोग होता है। Are difficult languages to learn, Greek और चाइनीज मुश्किल भाषाएं हैं टू लर्न, सीखने के लिए। नेक्स्ट है everybody were asked to be quiet, हर किसी को चुप रहने के लिए कहा गया। एवरीबडी, एवरीबडी इज आस्क्ड, यहाँ आएगा वर की जगह पे is, everybody is asked to be quiet, हर किसी को चुप रहने के लिए कहा गया है। We have a lot of homework yesterday, अब येस्टरडे है तो ये पास्ट टेंस की बात की गई है, तो पास्ट टेंस में हैव की जगह पर हैड का प्रयोग होता है। We had a lot of homework yesterday, कल हमें बहुत बहुत सारा होमवर्क गृह कार्य मिला था। नेक्स्ट एक्सरसाइज है choose the correct word from the brackets. Bracket में जो वर्ड्स दिए गए हैं उनमें से सही वर्ड को हमें चूज करना है, चुनना है और खाली स्थान में भरना है। फर्स्ट है द स्टूडेंट्स. अब स्टूडेंट्स जो है प्लुरल नाउन है, स्टूडेंट्स जब एस एच लगा होता है तो प्लुरल नाउन होता है, वो बहुवचन संज्ञा होता है, तो प्लुरल नाउन के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म का प्रयोग होता है, उसके साथ एस ई एस नहीं लगता। तो इसमें आएगा speak. The students speak politely. विद्यार्थी विनम्रता से बोलते हैं। पोलाइटली विनम्रता से, प्यार से बोलते हैं। नेक्स्ट है the Nile river. Nile river अब सिंगुलर नाउन है तो सिंगुलर नाउन के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ एस या एस लगता है, तो इसमें आएँगे flows. The Nile river flows from south to north. नील नदी दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर बहती है, इसमें आएगा फ्लोज। नेक्स्ट है द बॉयज़. अब बॉयज़ में एस लगा हुआ है तो ये प्लुरल नाउन है, प्लुरल नाउन के साथ आएगी वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म, बिना एस या इस वाली वर्ब, तो इसमें आएगा play. The boys play football in the evening. लड़के शाम के समय फुटबॉल खेलते हैं। नेक्स्ट है ही, ही के साथ आएगा वर्ब के साथ एस ई एस, तो इसमें आएगा thinks. He thinks our school will win the will win the match. वह सोचता है कि हमारा स्कूल मैच जीतेगा। थिंक्स। नेक्स्ट है Mona and Tony. Mona and Tony दो नाम है तो ये प्लुरल नाउन है, प्लुरल के साथ बिना एस एस वाली वर्ब आएगी तो इसमें आएगा clean. Mona and Tony clean the car every day. Mona और टोनी हर प्रतिदिन कार को साफ करते हैं। ठीक है, तो आज आपको ये दो एक्सरसाइजेज करनी है, फर्स्ट और सेकंड। पहले इनको अच्छी तरह से समझना है और फिर इनको बुक में फिल करना है।